अस्सलाम अलाइकुम आज मैं आपसे चिकन मलाई तिका की रेसिपी शेयर करूंगी तो चिली आई देख लेते हैं कि चिकन मलाई तिका को बनाने के लिए हमें किन इंग्रीडियंट्स की जरूरत होगी तो यहां पर मैंने वन टी स्पून फुल के जितनी ग्रीन चिली से ले हैं और यहां पर यह मैंने फ्रेश कोरियंडर लिया उसे मैंने क्रश कर लिये यह भी वन टी स्पून फुल के जितना है और वन टेबल स्पून के जितना हमें चाहिए होगा वेजिटेबल ओल इसके लावा वन टेबल स्पून के जितना हमें चाहिए होगा कॉन फ्लार हाफ या आप अपने टेस्के कोडिंग ले सकते हैं कम ज्यादा और 1 लाफ टी स्पून के जितना हमें चाहिए होगा गरम मसाला पाउडर और 1 लेमन जूस इसके Εलावा, हमें चाहिए होगय त्री टेबल सपून के जितनी fresh cream, अगर आप store-bought fresh cream यूज़ नहीं करना चाहते革 तो घर में दूद के ओपर जमी हुई बालाई भी यूज़ कर सकते हैं चिकन को मेरिनेट करके रख लेते हैं हम तो सबसे पहले इसमें लेमन जूस डाल देते हैं सॉल्ट चल जाएगा इसमें और चिलिस डाल देते हैं इसमें क्रश्ट चिलिस और कोरियंडर और फ्रेश क्रीम यह इन्पॉर्टन इंग्रीडियंट्स है इसके बिना मलाय तिकका नहीं बन सकेगा और यह मैंने जिंजर पेस्ट गार्लिक पेस्ट डाल दियें गरम मसाला डाल देते हैं और यह ब्लैक पेपर पाौडर डाल दिये हैं मैंने इसमें और नाउर योगुर्ट डाल देतें इसने और इसमें चलिजाएगी बलाई, फ्रेश ग्रीम अब इसको अच्छे से mix कर लीजी आप और इसको छोड़ दीज़ीए एक हैंटे के लिए मैरीनेट होने के लिए अगर आपकी पास ज्यादा टाइम है तो आप इसे ज्यादा टाइम के लिए भी छोड़ सकते हैं कि बहुत अच्छे से मैने मेरिणेट कर दिये इसके साथ सबख vision के लिए बादcular कभाग mental करते हैं अपर च्छेजय मेरिनेट कर दी इसको कोकिंग स्टार्ट के लिए अच्छा सब करेंगे तो यह स्क्यूर्ज को मैंने पानी में भिगो के रखा वा था ताके कुक करते वे यह बरन ना हो तो अभी हम इसको लगाना शुरू करते हैं इस तरह से आप लगा लीजिए जितने आपके स्क्यूर्ज में इजिली आ जाएं तो इस तरह से तमाम लगा लेते हैं तो तो तमाम मालाई तीका को मैंने स्क्यूर्ज पे लगा लिया तो चलिए आई आप इनको कुक करना स्टार्ट करते हैं इसमें 2-3 टेबल स्पून के जितना ओयल हम डाल लेंगे और अब यह हम इसमें तमाम स्क्यूर्ज मालाई तीका के रखना स्टार्ट करेंगे देख लेते हैं पैन में कितने आ जाएंगे इतने ही रखेंगे एक काइम पे इसलिए इसलिए इस पर ही हम रखते हैं वीट आप मीडियूम तू हाई पर रखिएगा मलाई तीका को पहने 2-3 मिनट के लिए हम हाई हीट पर कुख करेंगे और फिर बाद में इसको मीडियूम करके इसको थोड़ा सा कवर कर देंगे ताकि चिकन जो है वो टेंडर भी हो जाए अची तरह से तो इसको पलट लिए मैंने एक दफा तो अभी इसको थोड़ा सा कव कर देते हैं और इसे पकने देते हैं यह चिकन को देख लेते हैं पलट लेते हैं चिकन तिका को बहुत अच्छा से इस पर कलर आ रहा है तो तरन कर लेते हैं इसको तो बस इस तरह से मीडियम तो लो पर अब आप इसको कुख देगा अगें इसको कवर कर दीजिए और इसे क तो दखने मेलाईतिका को देख लेते हैं। पाफी इच्छा सा कलर आगिया, बहुत अख्या सा कलर, ठोड़ा साइट होने देते हैं। फोड़ा सौर होने देते हैं। उसके बाद हम भी निकाल लेंगे। तो चलिए इन दो स्क्य detta को मैंने air fryer में कुक किए यह दिखिए ये अच्छे को को जाते हैं AirFryer में और यह जो जो स्टोफ टॉप पर हम कुक कर रहे हैं यह बी रेडी है ओल्मॉस्ट तो चलिए कनीकाल लेते हैं इनको बिल्कव एडी हैं ये दोनों तरफ से तो 5960 यह निकाल लेते हैं और फिर मैं आपको सर्विंग प्लैटर में निकाल के दिखाती हूं बहुत अच्छे से यह कुक हो गए है तो चलिए आईए चिकन मलाई तिका बिल्कुल रेडी है इसको मैंने सर्विंग प्लैटर में निकाल लिया है बहुत अच्छा यह बनके तियार ह है बहुत जूसी यह तियार होता है आप इसे एर फ्रायर में स्टोफ टॉप पे दोनों पे बना सकते हैं इजी ली तो बनाएगा जरूर ट्राइ कीजेगा विडियो को लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा तेंक्यू अलाहाफिज